Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है स्टूडेंट्स। और हाँ, यहाँ पे आपको टीचर्स जो भी चैप्टर पढ़ाते हैं उसका कोई भी पेमेंट डिमांड नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि Magnet Brain is totally a free of cost channel. Means यहाँ से पढ़ाई करने के, यहाँ पे वीडियो देखने का आपको कोई भी पैसा नहीं देना पड़ता। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए हम अपनी आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। जैसा कि हमने देखा था, हम अपना क्लास वन कक्षा एक का हिंदी शुरू कर रहे हैं, आपकी एनसीईआरटी की बुक Rimjhim का पूरा सिलेबस। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स हमारा जो पार्ट एक है वो झूला है, वो हम थोड़ा बाद में शुरू करेंगे। उसके पहले आपकी बुक में कुछ चीज दी गई है। क्या दिया गया है? Naam Hi Naam. मीन्स इसमें आप जो यहाँ पे देखेंगे वहां आपको naam hi naam देखने को मिलेंगे। कैसे, चलिए देखते हैं। ये देखिए, स्कूल का पहला दिन, मतलब अगर आप स्कूल जाएंगे और आपका पहला दिन होगा स्कूल में, तो आप क्या देखेंगे? आपकी क्लास में, आपकी कक्षा में क्या-क्या देखने को मिलता है? सबसे पहले तो आपकी टीचर मिलती है आपको देखने को, है ना? कौन मिलती है? आपकी टीचर, आपकी शिक्षिका और आपके फ्रेंड्स, आपके जैसे बहुत सारे बच्चे। देखिए आपके जैसे बहुत सारे बच्चे बैठे हैं ना यहाँ पे, और उनके पास बैग है, बस्ता, उस बस्ते में बुक्स हैं, किताबें। ये देखिए सारे बच्चों के पास किताबें हैं और वो अपनी टीचर, अपनी शिक्षिका के पास बैठे हुए हैं। और क्लास में क्या होता है? टीचर की चेयर होती है जहां पे टीचर बैठती है, टीचर की टेबल होती है जहां पे वो अपना सामान रखती है। और स्टूडेंट्स क्या होता है? डस्टबिन होता है, ताकि आपका कोई भी कचरा हो वो आप डस्टबिन में फेंकें, अपनी क्लास डर्टी गंदी ना करें। ठीक है। और आपकी क्लास में बहुत सारे चार्ट्स लगे होते हैं। चार्ट क्या होते हैं? वॉल पे चार्ट बने होते हैं जहां पे आपको कुछ कुछ चीजें समझाई जाती हैं। जैसे यहाँ पे क्या बना हुआ है? प्राथमिक रंग, मींस प्राइमरी कलर्स। कौन कौन से बेसिक कलर होते हैं? येलो होता है, रेड होता है, ब्लू होता है, लाल, पीला, नीला। लाल कलर, पीला कलर, नीला कलर, ये इनको क्या बोलते हैं? प्राथमिक रंग, प्राइमरी कलर्स। मींस इनमें अगर हम कुछ और कलर मिलाएंगे तो अलग-अलग कलर बन जाते हैं। ठीक है। फिर यहाँ पे क्या हुआ है? यहाँ पे एक पोयम लिखी हुई है, अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में लगा धागा, चोर निकल के भागा। ठीक है, तो चार्ट पे पोयम लिखी हुई है। फिर यहाँ पे चार्ट पे जैसे फलों के चित्र दिए गए हैं, केला, संतरा, अंगूर, है ना, मींस फ्रूट का चार्ट लगा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे भी स्टूडेंट्स, यहाँ पे कुछ ऐसे अलग-अलग तरीके की बुक्स रखी हुई हैं। यहाँ हम कह सकते हैं छोटी सी लाइब्रेरी इस क्लास में बनाई गई है जिसमें अलग-अलग तरीके की बुक है, कहानियों की बुक है, बाल गीत की बुक है। आपकी क्लास में भी छोटी लाइब्रेरी होती है क्या, जहाँ पे छोटी-छोटी सी बुक्स होती हैं, है ना। और क्लास में क्या होता है स्टूडेंट्स, क्लास में चार्ट्स हो गए, चौक होती है, टेबल होती है, डस्टर होता है। आजकल तो स्मार्ट बोर्ड भी होता है, होता है ना स्टूडेंट्स, है ना। कंप्यूटर बड़ी सी स्क्रीन लगी होती है जहां पे मैम आपको बहुत सारी वीडियोस दिखाती हैं, है ना। सो स्टूडेंट्स, ये होती है हमारी क्लास। क्लास के बाहर आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, ग्राउंड में कुछ बच्चे खेल रहे हैं, हैंडपंप लगा है, वहां पे पानी पी रहे हैं। आप अपनी वाटर बॉटल लेके जाते हैं स्कूल, है ना, और पानी खत्म हो जाता है तो पानी भरते हैं स्कूल के टैप से। यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको खिड़की से बाहर क्या दिख रहा है, बच्ची झूला झूल रही है, कुछ बच्चे खड़े हुए हैं, है ना। तो जब हम पहले दिन स्कूल में जाते हैं तो हमारे लिए सब कुछ नया नया होता है, न्यू टीचर होती है, नए नए दोस्त होते हैं, सब कुछ नया नया होता है। लेकिन धीरे धीरे हमें उसकी आदत हो जाती है और हमें वो सब अच्छा लगने लगता है। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पे बहुत सारे चीजों के हमने नाम देखे। ठीक है, चलो आपकी बुक आप खोलोगे ना तो आप देख के रिलेट करना कि कौन-कौन सी चीजें आपकी क्लास में हैं और आपकी बुक में दिख रही हैं। ठीक है, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। यस, अब यहाँ पे हमारे साथ एक हमारे दोस्त हैं, ठीक है, जो हमें पूरी बुक में दिखाई देंगे, हर चैप्टर में दिखाई देंगे। कौन है ये जरा देखें। मेरा नाम सुहानी है। ये क्या बोल रही हैं, इनका नाम क्या है, सुहानी। तुम्हारा नाम क्या है, ये आप लोगों से पूछ रही हैं। मेरा नाम तो सुहानी है, आपका नाम क्या है? तो आप सब लोग भैया इन्हें अपना नाम बता दो। भाई मेरा नाम तो नेहा है। ठीक है, अब देखो naam hi naam, मेरा नाम डैश है। आपका जो भी नाम है वो आप अपनी बुक में लिख दीजिए। जैसे मान लीजिए मेरा नाम नेहा है तो यहाँ क्या लिख दूंगी मैं, नेहा। आप लोग अपना नाम लिख देना, प्रियंका, फिर और क्या हो सकता है, स्नेहा, उसके बाद क्या हो सकता है, सलोनी, बहुत सारे नाम जो आप यहाँ पे लिख सकते हो। मेरे शिक्षक या शिक्षिका का नाम डैश है। शिक्षक या शिक्षिका माने आपकी टीचर, तो आपकी टीचर का जो भी नाम है वो आप यहाँ लिख सकते हो। जैसे मान लीजिए आपकी टीचर का नाम आप कुछ भी लिख दो, प्रभा, है ना। ये तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, आप जो भी आपकी टीचर का नाम है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब देखिए, उन चीजों के चित्र बनाओ जो तुम्हारी कक्षा में है। कक्षा मीन्स आपकी क्लास, कक्षा मीन्स आपकी क्लास। तो अब आपका पहला दिन आप स्कूल गए, आपकी क्लास में जो जो चीजें आपने देखी उनके चित्र बना दो। जैसे कि क्या क्या होता है, टेबल होती है, आप यहाँ पे टेबल का चित्र बना देना भैया अपना अच्छा सा, ठीक है, जो टेबल होती है, ठीक है। फिर आपकी चेयर होती है, चेयर का चित्र बना देना, ठीक है। और क्या क्या होता है, आपका ब्लैक बोर्ड होता है, ठीक है, जहां पे मैडम आपको पढ़ाती हैं, आप ब्लैक बोर्ड का चित्र बना देना। फिर चौक होती है, डस्टर होता है, ठीक है। तो जो जो चीजें आपको अपनी कक्षा, अपनी क्लास में दिख रही हैं, उनका चित्र आप यहाँ पे बना सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, समझ गए आप? आप चित्र बनाओ बढ़िया, उसमें रंग भरो, खूब कलरफुल बुक बनाओ स्टूडेंट्स अपनी। आपने अपना नाम, सुहानी ने अपना नाम पूछा, अपना नाम बताया, आपसे आपका नाम पूछा। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, जैसे मैम ने अपना नाम लिखा है, आपको अपना अपना नाम लिखना है, मैडम का नाम मत लिख देना, अपना नाम लिखना। मेरा नाम ये है, जो भी आपका नाम है। मेरे शिक्षक या शिक्षिका का नाम ये है। शिक्षक शिक्षिका मतलब टीचर, जो आपकी टीचर का नाम है वो आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। यस, अब क्या है, देखो सुहानी अब फिर आपसे कुछ बोल रही है। क्या बोल रही है? मैं सुहानी और तुम्हारा दोस्त हूं, है ना, सुहानी हूं और तुम्हारा दोस्त हूं। जरा सोचो मेरा नाम क्या हो सकता है। अब इसी में ये पहेली है और इसी में आंसर छुपा हुआ है। खुद ही बोल रही हैं मैं सुहानी हूं और तुम्हारा दोस्त हूं, सोचो मेरा नाम क्या हो सकता है। अरे भाई सुहानी तो हो सकता है, खुद ही तो बता रही हो अपना नाम सुहानी, ठीक है। अब देखो, अब पिछले पन्ने पर जाओ, मतलब हमने पहले पन्ने पे जो आप, आपकी कक्षा का चित्र देखा था ना एक, और देखो वहां क्या मिला क्या नहीं मिला, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे आपने कुछ चित्र बनाए थे अपनी कक्षा के। अब पहले पन्ने पर जाना, इस पन्ने पर, और देखना आपने जो जो बनाया क्या वो यहाँ पे मैच कर रहा है। जैसे आपने ब्लैक बोर्ड बनाया, भैया यहाँ पे भी मैच कर रहा है। आपने टेबल चेयर बनाई, वो भी मैच कर रही थी। अपनी टीचर का फोटो भी बना लेना, अपनी फ्रेंड्स का फोटो भी बना लेना, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैच, अपनी बुक पलटना और देखना क्या पहले पन्ने से आपके चित्र मैच हो रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट, समझ गए ये बात, राइट, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे एक बहुत मजेदार सी एक्टिविटी दी गई है। क्या एक्टिविटी दी गई है? यहाँ पे दो टोलियां दी गई हैं। एक ऐसी टोली है जिसके नाम में माँ आता है, दूसरी ऐसी टोली है जिसके नाम में ना आता है, ठीक है। बच्चों को सही टोलियों तक पहुंचाओ, ठीक है, जैसे कि नीचे दिखाया गया है। देखो अब ये चीज है, यहाँ पे क्या है, दो टोलियां दी गई हैं। एक ये टोली है दूसरी आपकी ये टोली है, ये न नाम की टोली है, न न से नल वाला। ये माँ नाम की टोली है, माँ से मछली वाली, ठीक है। यहाँ पे कुछ बच्चे बने गए हैं, उनके नाम भी दिए गए हैं, क्योंकि naam hi naam तो पढ़ रहे हैं अपन, है ना। आपको क्या करना है, जिन बच्चों के नाम न से शुरू होते हैं उन्हें इस टोली में मिला देना है, न नाम की टोली में। जिन बच्चों के नाम माँ से शुरू होते हैं उनको माँ की टोली में मिला देना है। करके देखें, चलो पहला वाला करा हुआ है ना की टोली में नीलू, नीलू को पहुंचा दिया। अब ढूंढो और कहाँ ना है, नीलू तो चली गई। आहा आहा, नहीं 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 नहीं, हाँ नीरजा, ना में बड़ी की मात्रा, नी र ज जा में बड़े आ की मात्रा, नीरजा। तो भैया नीरजा को भी पहुंचा दे ना की टोली में, ये पहुंचा दिया, नीरजा पहुंच गई ना की टोली में। और कौन बचा? राजन, नुन्नू। ना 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 में बड़े ओ की मात्रा, ना ना में बड़े ओ की मात्रा, नुन्नू। नुन्नू को भी हम ना की टोली में पहुंचा देते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो ना और कोई ना का बच्चा दिख रहा है क्या? नहीं। नीलू पहुंच गई, नीरजा पहुंच गई और नुन्नू पहुंच गई, ठीक है। तीन हमारे बच्चे पहुंच गए ना की टोली में, ठीक है। अब हम पहुंचाते हैं माँ की टोली के बच्चों को। माँ की टोली में कौन आया सबसे पहले? हेमा, मानू। तो भैया माँ से शुरू हो रहे हो, माँ की टोली में आ जाओ। ये मानू आ गया माँ की टोली में। उसके बाद कौन आया? उमर, धना, मुर्गन। मुर्गन, मुर्गन को भी माँ की टोली में पहुंचा दो, पहुंचा दिया भाई। उसके बाद कौन आया? हमीदा, नहीं, मोहित। माँ से शुरू हुआ, मोहित को भी माँ की टोली में पहुंचा दो। उसके बाद माधवन, माधवन को भी पहुंचा दिया हमने माँ की टोली में। अब देखो ना की टोली में हमारे कितने बच्चे गए थे? नीलू, नीरजा और नुन्नू, तीन बच्चे। माँ की टोली में कितने बच्चे गए? मानू, मुर्गन, मोहित और माधवन, चार बच्चे। ना की टोली में तीन बच्चे गए, माँ की टोली में चार बच्चे गए। लेकिन अरे कुछ बच्चे तो छूट गए, क्योंकि दो ही टोली थी, बहुत सारे बच्चे छूट गए। जैसे हेमा छूट गई, स्वामी छूट गया, उमर छूट गया, धना छूट गया, फिर हमीदा छूट गई, और कौन छूटा? राजन छूट गया। कोई बात नहीं, अभी तो हमारी न और माँ की टोली तो बन गई भैया, ठीक है। मजा आएगा, इसको करो, अलग अलग पेन से करो स्टूडेंट। कलरफुल वाला, कलरफुल अपने कलर्स लो और कलर से टोलियां बनाओ, बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो ये बुक एक्सरसाइज भी अपनी बुक में कर लो, naam hi naam, राइट स्टूडेंट।
चलो उसके बाद जैसे आपने यहाँ टोलियां बनाई, अब आप एक चीज सीख गए, टीम, इसका क्या सीखे आप? टीम बनाना सीख गए, है ना। आपको अक्षर का ज्ञान भी हो गया। तो आप नए नए स्कूल में जाते हो, अपने फ्रेंड्स के नाम पूछो और टोलियां बनाओ कि भैया माँ की नाम वाले बच्चों की टोली अलग, ना की नाम बच्चे वालों की टोली अलग, र की टोली अलग कर दो, प की टोली अलग कर दो, अ की टोली अलग कर दो, है ना। तो अब तुम भी कक्षा में झटपट ऐसी टोलियां बनाओ। सीख गए एक नया गेम, बिल्कुल ऐसी टोलियां बनाओ और मजे से गेम खेलो। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमारा जो स्टार्टिंग का पार्ट है naam hi naam, वो खत्म होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमारा यहाँ पे अभी जो हमने naam hi naam वो पढ़ लिया, अब थोड़ा सा कुछ और बची एक्टिविटी वो और करेंगे, उसके बाद हम शुरू करेंगे अपना पहला पार्ट झूला। ठीक है, तो मैम के साथ बने रहो और मजे से पाठ पढ़ो। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स ये आपको मिलेगा Magnet Brains पर अगर आपको समझना है तो। और ये यहाँ पे आपको और क्या मिलता है, यहाँ पे आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है स्टूडेंट्स। ठीक है, तो बस वीडियो देखिए, समझिए सारे चैप्टर्स और अपनी क्लास वन की हिंदी मजबूत करो, बहुत अच्छे अच्छे नंबर लाओ। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलो अब नेक्स्ट वीडियो में हम नया टॉपिक पढ़ेंगे। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।